कोरोना महामारी से जंग जारी है। पूरी दुनिया में मानवता पर आई सबसे बड़े संकट के लिए पूरी मानवता लड़ रही है। उत्तराखंड में हालांकि स्थिति नियंत्रण में है, बावजूद इसके कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स की संख्या बढ़ रही है। इसके साथ ही सरकार के सामने और बहुत सारी चुनौतियां हैं। लगभग पौने दो लाख लोग उत्तराखंड में आने के लिए सरकार की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं। उनको लाना, उनको यहाँ पे रोजगार देना सरकार का एक तरह से संवैधानिक दायित्व है और जिसके दबाव में सरकार पूरी तरह से देखी जा रही है। किस तरह से कोरोना महामारी से जो ये विश्व युद्ध है या ये जो महाजंग है चल रही है, उत्तराखंड सरकार किस तरह से काम कर रही है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं उत्तराखंड बीजेपी के बेहद वरिष्ठ नेता, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और वर्तमान में पौड़ी लोकसभा से लोकसभा सांसद तीरथ सिंह रावत जी। तीरथ जी से बात करते हैं कि कोरोना महामारी को एक सांसद के नाते और खासकर उत्तराखंड के सांसद के नाते, जहां की भौगोलिक चुनौतियां भी पूरे देश में चर्चा का विषय रहती हैं, वो किस तरह से देखते हैं? सर, इस संकट को किस तरह से देखते हैं, कितना बड़ा है ये संकट?
देखिए, कोविड नाइन्टीन कोरोना महामारी एक हमारे लिए चुनौती है और जिस तरह पूरे विश्व के अंदर विभिन्न देशों में जहां 30-40 करोड़ की आबादी वाले देश में 30-40 हजार से भी अधिक मौतें होना ये चिंतनीय है। लेकिन भारत में 130 करोड़ की आबादी वाले देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने जिस तरह समय पर lockdown किया और समय समय पर विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम दिए, जनता ने उस अपील को पूरी तरह पालन किया। सोशल डिस्टेंस बनाना और अपना मास्क लगाना, समय समय पे साबुन से हाथ धोना, और ये लोगों ने अपने जीवन में उतारने का काम जो प्रारंभ कर दिया है तो उससे काफ़ी कुछ बचे हैं। इवन कि उत्तराखंड के अंदर भी ये सब चीज़ें लोगों ने अच्छी तरह से पालन करने का काम किया। इवन कि ये पहाड़ भी है, मैदान भी है, ज्योग्राफिकल इसका भौगोलिक पूरी तरह से मैं कह सकता हूँ कि प्रदेश का इस तरह का नज़ारा है कि दोनों तरह का पैंसठ प्रतिशत आबादी वन से आच्छादित होना, ये सब होते हुए भी यह काफ़ी कुछ बचा इससे और अछूता रहा। मेरी लोकसभा है तो मेरी लोकसभा में तो पूरी तरह तीनों जिलों और एक रामनगर और अपना नैननगर देवप्रयाग ग्रीन जोन में है और यहाँ किसी प्रकार की कोई न घटना हुई, न हताहत हुए, न पॉजिटिव पाए गए। ये एक अच्छा मेरे लिए और जनता के लिए, क्षेत्र के लिए। लेकिन उसके बावजूद भी अपने आप को तटस्थ रहने की जरूरत होगी, क्योंकि कल कोई बात हो गई है तो पर्वतीय क्षेत्र है और उसमें वो सुविधाएं नहीं जो शहरों में सुविधाएं हैं। हॉस्पिटल दूर दराज हैं और आना जाना आवागमन नहीं है, तो उसके कारण चुनौती जरूर है। और कल lockdown यदि खुलता है तो फिर मैं सोचता हूँ कि हमको और अवेयरनेस और और बचाव की आवश्यकता होगी ये सब चीज़ें करने की। लोग घरों में रहें, बने रहें, सोशल डिस्टेंस रखें, मास्क लगाएं, सैनिटाइज का उपयोग बार बार करें, ये आवश्यक है, जरूरी है, इसका पालन लोगों को करना चाहिए।
अच्छा भाई साहब, अगर बात करें सांसद जी, जो पौड़ी जिला है, जो आपकी लोकसभा का एक बड़ा हिस्सा है पौड़ी जिला, सबसे बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज व्यक्तित्व वहां से निकले हैं। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, सीडीएस जो हैं बिपिन रावत जी, और बहुत सारी ऐसी प्रतिभाएं हैं जो पूरे देश दुनिया में उस जिले को एक बड़ा गौरव देती हैं। लेकिन एक दुखद जो चित्र आता है सामने कि सबसे अधिक पलायन भी उसी जिले से हुआ है। अब लोग कह रहे हैं कि जो डाटा, जो एक आंकड़ा आ रहा है लोगों के वापसी का, अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ पौने दो लाख से अधिक लोग उत्तराखंड में वापस आने के लिए सिर्फ हिंदुस्तान से रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं। तो क्या लगता है कि पौड़ी में जो लोग लौट के आएंगे वो रिवर्स पलायन के तौर पे उनको देखा जाएगा और उनको कुछ अपने जिले, अपने स्टेट के लिए करने के लिए कुछ मिलेगा, और उसमें सरकार क्या-क्या कर सकती है, या एक सांसद के नाते आप क्या देखते हैं और क्या-क्या करना चाहिए कि जो प्रवासी आ रहे हैं, जो देश दुनिया की संपत्ति बढ़ा रहे हैं, उनका गौरव बढ़ा रहे हैं, उनका योगदान उत्तराखंड को बढ़ाने में होगा। सरकार की बात करें तो क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इस बीमारी के कारण, कोरोना के कारण पूरे देश से प्रवासियों का आना, और जो भी आपने कहा कि पौने दो लाख के लगभग रजिस्ट्रेशन हुए हैं और उससे पहले भी तीस पैंतीस हजार के लगभग लोग प्रवासी यहाँ आ चुके हैं। ये समस्या उनके सामने जरूर है कि अब तक तो सरकार राशन दे रही है, खाद्यान्न दे रही है, लेकिन आने वाला फ्यूचर क्या होगा, भविष्य क्या होगा, ये सोचने होगा, चिंतनीय होगा। उसके लिए सरकार ने निश्चित किया है कि वो अपनी जमीन पर क्या कर सकते हैं, तो खेती, कृषि और मौसम के हिसाब से क्या उगा सकते हैं और वहाँ की माटी के हिसाब से उसको प्रैक्टिकली, तो अभी उनके लिए हर जिले में आ, कुछ चीज़ें निश्चित करते हुए और उनसे आवेदन भी मांगे, फॉर्म भी इस प्रकार का, क्या बीज कौन सा लेना चाहते हैं, किस प्रकार खेती करना चाहते हैं, ये नौजवानों की तरफ से आना भी शुरू हुआ है। तो जो जिस मैं सोचता हूँ कि इसके कारण निश्चित है कि जो पलायन हुआ है वो पलायन भी रिवर्स पलायन जो आपने कहा कि वो इस तरह का ठहराव की स्थिति भी बनेगी, ये लोगों की मानसिकता बनती जा रही है। और जो बड़ी तादाद में आने वाला है, जो अभी आए नहीं है, वो वो तो एक चुनौती है ही, आएंगे, आ, लेकिन उनके सामने मैंने कहा कि आने वाले समय के लिए फिर ये सारी चीज़ें करने के लिए और सरकार उसके लिए कटिबद्ध है, प्रतिबद्ध है। और उन्होंने कहा कि जो भी आप करना चाहेंगे उसके लिए हम लोगों को आप अपनी बात रखें और आवेदन करें और जो जिसको जिस तरह का जो जरूरत होगी, आवश्यकता होगी, वो हम लोग करेंगे, देंगे। ऐसा विषय उन सबके सामने भी ला रहे हैं।
एक लंबे lockdown के बाद, दो चरणों के lockdown के बाद जब तीसरा चरण शुरू हुआ तो भारत सरकार ने कुछ छूट भी दी जनता के जो सुविधाओं को देखते हुए, लेकिन उसके साथ साथ एक और जो जरूरी चीज जो खोला उन्होंने, जिसका बहुत विरोध हो रहा है पूरे देश भर में और खासकर उत्तराखंड में भी, वो है शराब की दुकानों का खोलना। सरकार ये तर्क दे रही है कि चूंकि प्रदेश की जो आर्थिक स्थिति है वो काफी पटरी से उतर गई है और कोरोना संकट के कारण, लेकिन क्या बिना शराब के सरकार उस राजस्व को नहीं प्राप्त कर सकती जो कम से कम जो अर्थव्यवस्था है उसको पटरी पे ला सके? क्योंकि जिस तरह से दो दिनों तक शराब की दुकानों पे भीड़ उमड़ी, उसमें सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ी, बहुत सारे लोगों ने मास्क और सैनिटाइजर जो एक प्राथमिक हथियार हैं इस कोरोना से बचने का, उसके, उसका उल्लंघन करते हुए, उसकी उपेक्षा करते हुए दिखाई दिए और सरकार की जो मशीनरी थी उसे बहुत श्रम करना पड़ा और कहीं-कहीं लाठीचार्ज भी करना पड़ा पुलिस को। तो क्या लगता है ये जो फैसला है उत्तराखंड सरकार का, एक सांसद के नजरिए से आप क्या देखते हैं, क्या ये शराब इतनी जरूरी है रेवेन्यू राजस्व के लिए कि इतने बड़े संकट का जो रिस्क है, जो खतरा है, उसे उठाते हुए भी शराब से रेवेन्यू लाया जाए?
देखिए, अभी जो हाल ही में lockdown के समय कुछ जहां ग्रीन जोन है या अन्य क्षेत्र जो इस तरह के उससे प्रभावित नहीं है, वहाँ सब तरह के दुकानें व्यवसाय खोलने की जो बात हुई है और जो चार बजे तक शाम तक हुआ है, उसके कारण ये जरूर है कि लोगों में थोड़ा बहुत भगदड़ मची, लेकिन वो भगदड़ राशन की दुकानों में, सब्जियों की दुकानों में उतनी नहीं मिली जितना कि शराब की दुकानों के बाहर मिली। और ये सभी स्टेटों का दिखा है, तो दिल्ली के अंदर भी दिखा है, अन्य भी दिखा, लाठियां भी चली हैं। उत्तराखंड एक देवभूमि है और तीर्थाटन भूमि है और यहाँ इसका होना और प्रचलन होना थोड़ा चिंता का भी विषय है। और मैं कह सकता हूँ कि अभी मैं जैसे अपने क्षेत्र से लौट के आया रुद्रप्रयाग, चमोली, बिल्कुल जो इंटीरियर है और जो धाम के एरिया हैं, तो वहाँ जब पूछा मैंने, बातचीत हुई है, तो लोगों ने कहा कि ये दिन बड़े शांति के रहे, घर परिवार में भी सुख शांति रही और अच्छा खाना पीना और एक दूसरे का पूरा व्यवहार और पति और पत्नी का भी है, इसने ये सारा चीजें मिली। और जो क्योंकि जो शराब से जिस प्रकार के घरों में विवाद होते थे, झगड़े होते थे, घपले होते थे, उसके कारण ये पिछला 28 दिन बड़े शांति के गुजरे हैं। तो अच्छा लगा, बहुत बढ़िया लगा। और महिलाएं तो चाहती थी कि ये न हो, ऐसा ही रहे। कई लोगों का कहना है कि ठीक है, अच्छा है lockdown आगे तक भी रहे तो कम से कम सुख शांति रहेगी, ये सब बचे रहेंगे। लेकिन यकायकी जो हुआ है और बड़ी तादाद भीड़ की, इतनी लाइनें, तो मैंने कहा कि राशन की दुकानें वो लाइन नहीं जो शराब की दुकान, कहाँ से पैसा क्या है मालूम नहीं। इस पे थोड़ा सा रुकावट लगनी चाहिए, रोक लगनी चाहिए कि वो शांति व्यवस्था जो बनी है वो, वो बनी रहनी चाहिए, वो भंग न हो और हमारी माताएं बहनें ठीक से अपना दो जून की रोटी खा सकें और अपने वाले को भी खिला सकें, ऐसा एक रहेगा तो अच्छा रहेगा। बाकी तो निर्णय है जो होगा जिस
कुछ राज्य ऐसे भी हैं जैसे बिहार है, गुजरात है, जहां पे पूर्णतः शराबबंदी है और वहां की सरकार कभी ये तर्क नहीं देती कि शराब से जो राजस्व आता है शायद वो अर्थव्यवस्था को पटरी पे लाए। तो क्या एक सांसद होने के नाते मेरे चैनल के माध्यम से मुख्यमंत्री उत्तराखंड को आप ये अपील करना चाहेंगे कि जो शराब की दुकान से जो रेवेन्यू आता है उस पर एक बार पुनर्विचार करें कि अगर इसे बंद करके भी वो व्यवस्था हो सकती है उसका क्षतिपूर्ति, तो उसके बारे में सोचें, क्या कहना चाहिए?
निश्चित है। और पहले तो आगे के लिए भी होना चाहिए, हमेशा ही इस तरह से हम लोग बिल्कुल इससे निजात पाएं। लेकिन फिलहाल आजकल जो स्थिति है और इस कोविड नाइन्टीन और कोरोना को लेकर के और लोगों के घरों में राशन भोजन सरकार को देना पड़ा, पहुंचाना पड़ा, ये सारी चीज़ें और कुछ अपने आप भी स्वयं लोग कर रहे हैं और उसके लिए दूसरी तरफ शराब, तो मैं सोचता हूँ इसको बंद रखना चाहिए। और पहली प्राथमिकता हमारा दो जून की रोटी रोजी, और वो ठीक से चले और वो उसके लिए हम लोगों को चिंता करनी चाहिए और वो चिंता सरकार कर रही है, घर घर तक राशन पहुंचा रही है। लेकिन इससे थोड़ा सा दूर रहे तो अच्छा है। और मैं निश्चित है, मैं मेरा जहाँ व्यक्तिगत यदि सुझाव है और तो ये इससे दूर ही रहना चाहिए और इसको जितना ज़्यादा कम किया जाए कम करना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि इसी से राजस्व, राजस्व के और भी साधन हो सकते हैं और भी उद्यम हो सकते हैं। तो यहाँ ऊर्जा का बहुत बड़ा रिसोर्सेज है, ऊर्जा है, जड़ी बूटियाँ हैं, आपका और भी इस प्रकार का तीर्थाटन है, पर्यटन बहुत बड़ा है। और पर्यटन को हमने इस क्षेत्र के अंदर यदि बढ़ावा दिया तो मैं कह सकता हूँ इसके सामने स्विट्जरलैंड भी कुछ नहीं है, करने की बात है।
भाई साहब, जिस तरह से उत्तराखंड की जो आर्थिकी है वो पर्यटन पे आधारित है और सबसे बड़ा जो राजस्व है विकास के लिए वो पर्यटन से आता है और जो हमारी चार धाम यात्रा चलती है उससे आता है। लेकिन जो कोरोना का महासंकट आया है प्रदेश के सामने, देश के सामने, दुनिया के सामने, वो सबसे ज़्यादा चोट हमारे इन्हीं दो स्रोत पे यानी सोर्स पर हो रहा है। तो क्या लगता है कि इसकी क्षतिपूर्ति के लिए राज्य को किस दिशा में जाना चाहिए, या एक सांसद के तौर पे आप लोग दिल्ली से लगा के देहरादून तक यानी राजधानी तक किस तरह से इसकी क्षतिपूर्ति की योजना बनाएंगे?
देखिए, ये जो समय है और ये संक्रमण काल है और ये प्राकृतिक वो है, इसमें कोई किसी के हाथ में तो नहीं है, एक वायरस है। और जब कभी दैवी आपदा आई थी तो पूरी केदारनाथ के अंदर, अन्य पूरा क्षेत्र उत्तराखंड के अंदर, तब भी हम लोग एक साल उभरने में लगा, लेकिन उसके बाद फिर जोरों पे यात्रा पकड़ी है, पर्यटन दौड़ा है और इतना पर्यटन कभी नहीं दौड़ा जितना दो तीन सालों में दौड़ा है, आया है। तो बहुत बड़ा अचीवमेंट हुआ है। तो अभी भी ये संक्रमण काल कट जाए तो मैं सोचता कि पर्यटन और तीर्थाटन ही एक महत्व हमारे यहाँ रोजगार के और ऊर्जा के साधन हैं और इसको बढ़ावा देना और ये सब आगे और खेती मेन जो हमारी खेती आधारित, कृषि आधारित है, उस और हमको ध्यान देना चाहिए। तो कृषि की ओर लोग अपना ध्यान दें, नौजवान अन्य माताएं तो कर ही रही हैं बहनें, लेकिन इस ओर हम बढ़े तो ये हमारा एक बहुत बड़ा रोजगार हो सकता है कृषि, पर्यटन और तीर्थाटन के साथ साथ तब तक कृषि को हम लोगों को बढ़ावा देना चाहिए, करना चाहिए।
एक और सवाल है बहुत महत्वपूर्ण सांसद जी, जैसा कि हमने बताया पौने दो लाख के करीब लोगों ने उत्तराखंड में आने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है, लेकिन अब भारत सरकार ने अपनी गाइडलाइन में चेंज किया और उन्होंने कहा कि अब उन लोगों को पहले लाइए जो कहीं रास्ते में फंसे हुए, किसी गेस्ट हाउस में है, होटल में है, धर्मशाला में है, वो मजदूर हो सकते हैं, छात्र हो सकते हैं, पर्यटक हो सकते हैं। तो राज्य सरकार ने जब उस गाइडलाइन को अमल में लाना शुरू किया तो पूरे सोशल मीडिया पे राज्य सरकार को बहुत ही आलोचना भी झेलनी पड़ रही है, क्योंकि जो प्रवासी है उनके मन में एक शंका हो रही है कि शायद सरकार हमको वापस अपने राज्य में नहीं आने देना चाहती, क्योंकि सरकार को लगता है कि ये सारे लोग आएंगे तो इनको रोजगार देना एक बड़ा हमारे लिए बड़ी चुनौती होगी। तो बहुत सारे ऐसे मैसेजेस सोशल मीडिया पे छाए हुए हैं जो सरकार को कटघरे में खड़ा करते हैं। तो आपको क्या लगता है कि जो ऐसे प्रवासियों की पीड़ा है, जो दर्द है, जो उनका आक्रोश है, उसको किस तरह से कम किया जा सकता है?
देखिए, ये हमारे सामने चुनौती है। मैंने पहले भी कहा कि जो प्रवासी जो लोग आ रहे हैं, और लेकिन ये भी नहीं कि सरकार आंख मूंद रही है। सरकार ने स्वयं कहा है कि जो ऐसे लोग हैं उत्तराखंड के अंदर आना चाह रहे हैं वो रजिस्ट्रेशन करा लें, और उसके लिए एक वेबसाइट भी लॉन्च की है और उसे संपर्क करें और आने का रजिस्ट्रेशन करें। ये बड़ी तादाद में ये संख्या पहुंची है। आ, ये तय हुआ कि पहले जो शिविरों में, कैंपों में, धर्मशाला में हैं, जो निराश्रित हैं और जो बाहर हैं, घरों पे नहीं हैं, उनको लाने की बात पहले हुई, क्योंकि उसके लिए स्वाभाविक के तन ढकने के लिए कपड़ा नहीं है, तो उसको उठाने की बात हुई थी। और उसके बाद अब ये हुआ कि अब अन्य जो लोग हैं उनको धीरे धीरे उठाने की बात की, दूसरे स्टेट से भी बातचीत करना और वहाँ से भी परमिट उनका होना ये जरूरी है। हम उठाएं, दिल्ली स्टेट यदि परमिट नहीं देती तो फिर क्या करेंगे, अन्य चंडीगढ़ आदि। तो ये दोनों स्टेटों में निर्भर करता है। कुछ स्टेटों ने मेरी जानकारी में आया, मैंने जैसे बात किया मुख्यमंत्री, तो कुछ स्टेटों ने अपना जारी भी किया परमिट और आने के लिए जाने के लिए भी हाँ भरी, लेकिन कुछ लोगों ने अभी किया नहीं। और इसके लिए अभी धीरे धीरे करके अभी मुझे लगता है कि ये व्यवस्था अब बनेगी। आज ही के उसमें कहा कि हम ये करेंगे। अभी कल ही एक दिन पहले चंडीगढ़ से भी काफ़ी लोग उठाए। इवन कि मेरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग उसी चार बजे हो रही थी, तो एक हमारा ही पार्षद वहाँ बसों में बिठा रहे थे, वो सारा दृश्य उन्होंने दिखाया। तो वहाँ सारा जो प्रवासी है उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस करके बातचीत उस समय रिकॉर्डिंग चल रही थी, तो मेरी भी बात हुई। ऐसे ही अभी कोटा से विद्यार्थियों को उठा वहाँ से ले आए, तो धीरे धीरे ये व्यवस्था बन रही है। तो किसी के मन में ये भाव नहीं आना चाहिए कि सरकार अनदेखी कर रही है। सरकार गंभीर है इस मामले में और वो चाहती है कि मेरा जो यहाँ का प्रवासी है वो यहाँ अपने घर आना चाहता है, लौटना चाहता है, उसका स्वागत है, अभिनंदन है। इतना जरूर है कि उसको भी उस प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा, क्वारंटीन होना पड़ेगा, उसको भी चेकअप कराना पड़ेगा और क्वारंटीन में जो उसकी स्थिति डॉक्टर जो बताएगा वो उसको करना चाहिए, वही दूरी, वही सारी चीज़ें, सेंटर, ये सब चीज़ें। तो चाहे वो होम क्वारंटीन हो चाहे क्वारंटीन हो। और मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे इसलिए भी हम रुके, ये बचे रहे कि बहुत सारे स्कूलों में जो प्रवासी अभी पैंतीस चालीस हज़ार मैंने बताया, उनको कहीं स्कूलों में कैंप किया। प्रधानों की बहुत बड़ी अच्छी भूमिका उसमें रही है। उन लोगों ने पंचायत घरों में रोकने का काम, रुकाने का काम किया और जब क्लियर हो गया तो फिर अपने घरों में गए। ये व्यवस्था ऑलरेडी पहले अवेयरनेस वहाँ है और ये कर रहे हैं और ये आगे जब आ जाएंगे तो भी रहेगा, लेकिन उनको अनदेखी नहीं कर रहा है, उनको पूरी तरह लाने की व्यवस्था। और केंद्र सरकार से ट्रेन की भी बात हुई है कि वो ट्रेन भी चलाएं, दूर दराज महाराष्ट्र है, अहमदाबाद है, अन्य दूर जम्मू बैठा, तो ये तीन चार स्टेट पार करके आएगा तो वहाँ बस तो नहीं भी, तो वह स्वाभाविक ट्रेन आदि, तो वो भी बात हुई है भारत सरकार से और रेल मंत्रालय से। तो मुझे लगता है कि वहाँ से भी जैसी अनुमतियाँ मिलेंगी तो लोग आना शुरू हो जाएंगे। थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत है जो हमारे प्रवासी है। मेरा तो आपके माध्यम से यही कहना है कि वो धैर्य बनाए रखें और निश्चित है उनके बारे में विचार किया जा रहा है, सोचा जा रहा है। हम भी उनको चाहते हैं कि वो आए, अपने घरों में लौटें।
हमसे बात करने के लिए धन्यवाद।
Thank you, नमस्कार।
तो आपने देखा हमारे साथ Pauri_garwal के जो लोकसभा सांसद हैं भाजपा के Teerath_singh_rawat, उन्होंने प्रवासी बंधुओं को, प्रवासी लोगों को इस बात के लिए आश्वस्त किया है कि सरकार उनकी पूरी चिंता कर रही है, न केवल उनको लाने की वापस, बल्कि वो यहाँ आकर के किस तरह से अपना जीवन यापन करेंगे या कुछ समय के लिए भी उत्तराखंड में रहना हुआ तो किस तरह से उत्तराखंड की आर्थिकी में अपना सहयोग दे सकते हैं, अपनी मिट्टी के लिए कुछ अपना योगदान दे सकते हैं, सरकार उसकी भी योजना पे काम कर रही है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि ये संक्रमण काल है, संकट काल है, न केवल कोरोना की चुनौतियां हैं बल्कि उसके साथ साथ बहुत सारी अन्य तरह की चुनौतियां जुड़ी हुई हैं जिससे सरकार जूझ रही है। बावजूद इसके सरकार पूरी तरह से एक्टिव है ऐसे लोगों का दुख दर्द बांटने के लिए। और उन्होंने कहा केंद्र सरकार से भी बातचीत चल रही है और इस बातचीत के दौरान भी लोगों को निकालने का भरसक प्रयास किया जा रहा है।
और इसके साथ ही उन्होंने बताया कि ये कितना बड़ा संकट है और किस तरह से ये हमारे समाज को, हमारी जीवन शैली को आगे चल के बदल देगा और हमें अपने जीवन शैली में किस तरह के बदलाव की जरूरत होगी। तो हम इस बात से आश्वस्त हो सकते हैं कि इस तरह की जो चुनौती, जो संकट आया है, उसमें आम जनता के साथ उत्तराखंड सरकार, उत्तराखंड के सांसद, उत्तराखंड के अन्य जनप्रतिनिधि कंधे से कंधा मिला करके इस संघर्ष को करते हुए दिखाई देंगे। कैमरामैन तिलक शर्मा के साथ देहरादून से धीरेन्द्र प्रताप सिंह।